तो मैंने प्रीवियस वीडियो बनाया था गाइज, उसमें बहुत लोग बोल रहे थे कि मैं मतलब हर 250 बार मैं guys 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 बोल रहा हूँ। तो ये जो वीडियो है गाइज, इसमें हम कोशिश करेंगे कि गाइस का जो वर्ड है इसका कम इस्तेमाल करें। एंड अभी आदत लग गई है मुझे बहुत, तो इसको चेंज करने में थोड़ा टाइम लगेगा। बट आज की वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि मैं वो वर्ड इस्तेमाल ना करूँ, आज की और आगे की जो वीडियो है उसमें मैं इस्तेमाल ना करूँ। तो चलते हैं डायरेक्ट बाइक के पास। तो गाइज आज हम हैं ऑटो रेस TVS, ये है मलाड में, और आज हम दिखाने वाले हैं गाइज आपको TVS Ronin, इसी का आज वॉक थ्रू लेने वाले हैं गाइज। तो चलिए बाइक के पास चलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं आज हमारे पास है TVS Ronin and आप देख सकते हैं इसका जो Design है बहुत ही अच्छा है। मैं एक बार आपको फ्रंट से दिखा देता हूँ इसका Design कैसा है। तो Design इसका गाइज आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है। आपको मैं स्टार्टिंग में एक बार इसका ग्राफिक्स दिखा देता हूँ, ग्राफिक्स एक बार कैसे है। तो आपको मिल जाते हैं गोल्डन में आपको सस्पेंशन मिल जाता है, गोल्डन और सिल्वर में आपको सस्पेंशन मिल जाएगा। एंड यहाँ पर आते ही हमारे पास ग्रे कलर है, इसका आप टैंक देख सकते हैं। एंड यहाँ पे Ronin की ब्रांडिंग दी हुई है। तो यहाँ पे येलो कलर की स्ट्रिप जा रही है, यहाँ पे ब्लैक में स्ट्रिप जा रही है, यहाँ पे शाइनी ग्रे दिया हुआ है। एंड यहाँ से भी आप देख सकते हैं स्ट्रिप जा रही है, यहाँ से ब्लैक है। एंड यहाँ पे TVS का लोगो है, यहाँ पे Ronin है, आप देख सकते हैं यहाँ पे Ronin लिखा हुआ है। यहाँ पर भी स्ट्रिप जा रही है, डुअल टोन कलर में आ जाता है गाइस। उसके बाद this is the engine, engine में भी आपको TVS की ब्रांडिंग मिल जाती है। एंड बाइक का जो प्रोफाइल है गाइस बहुत ही अच्छा है। एंड यहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो लुक्स वाइज तो इसको 10 आउट ऑफ 10, क्योंकि दिखने में बहुत खूबसूरत बाइक है। पीछे आप देख सकते हैं इसका जो टेल लाइट है मुझे बहुत अच्छा लगा। एक बार मैं आपको एंड में चालू करके दिखा दूंगा। इसका टेल लाइट भी मुझे काफ़ी खूबसूरत लगा है। ये सब आपको LED में मिल जाते हैं। एंड ये साइड की आप प्रोफाइल देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने की पूरी कोशिश करूँगा। ये है पूरी प्रोफाइल, आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत लग रही है। तो अभी हम इसके बारे में बात करेंगे कि इसमें इस साल क्या मिल जाता है आपको नया। This is the front profile guys. वो जो आपको टी दिख रहा है वो TVS की ब्रांडिंग वहाँ पे दी गई, DRLs है वो। This is the upper and this is the lower beam. And ये सब LED में मिल जाता है। जो इंडिकेटर है वो भी आपको LED में मिल जाएंगे। उसके बाद सस्पेंशन की मैं बात करूँ, अपसाइड डाउन फोक के सस्पेंशन इसमें आपको मिल जाता है। गोल्डन सिल्वर में सस्पेंशन है। एंड ये फाइबर का मिल जाता है इसमें, ये सिल्वर कलर में आपको मिल जाएगा, शाइनी शाइनी कलर है गाइस। उसके बाद 300 mm का फ्रंट डिस्क आपको इसमें मिल जाएगा। This is the disc. And tyre, अगर टायर की मैं साइज़ की बात करूँगा, 17 इंच का व्हील है इसमें, 110/70 एंड 17 इंच का आपको पूरा व्हील साइज़ मिल जाता है। हम देख सकते हैं जो पैटर्न है गाइस इस पर, ये मुझे बहुत ही इसके टायर जो है बहुत अट्रैक्टिव लगे। पूरी बाइक ये दिखने में तो गाइस बहुत अच्छी बाइक है। आप यहाँ पे टायर देख सकते हैं। एंड टायर का जो साइज़ है 110/70 का टायर मिलता है, 17 इंच का अलॉय इसमें आपको मिल जाता है। उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं
तो अभी इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। 225 सीसी का इंजन आपको इसमें मिल जाता है।
20.4 bhp का पावर जनरेट करके देती है गाइस एंड 19.93 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको जनरेट करके दे देगी इंजन। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता है एंड ऑयल कूलिंग के साथ ये इंजन आपको मिल जाएगा गाइस।
इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो 181 mm का ग्राउंड क्लियरेंस इसमें आपको मिल जाता है।
This is the foot pad, यहाँ पर भी इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है। एंड इसको आपको देख सकते हैं सिल्वर एंड ब्लैक में आपको इसका एग्जॉस्ट मिल जाएगा। मैं बाद में चालू करके आपको दिखा दूंगा। बैक प्रोफाइलिंग की अगर हम बात करें गाइस, ये मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा। ये आपको किसी भी बाइक में नहीं मिलेगा। ये जो आप टेल लाइट यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये टेल लाइट आपको किसी भी बाइक में नहीं मिलेगा, ये इसी में मिलेगा आपको। और ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है, रात में तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये आपको दो यहाँ पे LED में इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। पीछे TVS की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं, यहाँ पर TVS की ब्रांडिंग है। एंड बिल्ड क्वालिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी है गाइस। पीछे का ये मडगार्ड है, यहाँ पे रिफ्लेक्टर आपको मिल जाता है। जो पीछे का गाइस डिस्क है, यहाँ से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ एक बार। जो गाइस ये डिस्क है वो 240 mm का आपको डिस्क मिल जाता है। This is a dual channel ABS। ये जो मेरे पास वेरिएंट है डुअल चैनल ABS के में है, आप देख सकते हैं। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, single channel and dual channel ABS। पीछे की अगर टायर की मैं बात करूँ गाइस तो आप देख सकते हैं 130/70 का टायर है ये एंड 17 इंच का पूरा व्हील साइज़ है। एंड इस पर गाइस ये पैटर्न देख सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर दिया, वहाँ साइड भी आपको एक रिफ्लेक्टर मिल जाता है। उसके बाद गाइस इसका सीट की हम बात करते हैं अभी। ये है पिलियन का ग्रैब हैंडल। तो गाइस जो ये सीट है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखो ये राइडर की सीट है और यहाँ पे ये पिलियन की सीट है। एंड सीट गाइस इसकी कुशनिंग काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं। कुशनिंग में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, कंफर्टेबल, बहुत ही कंफर्टेबल बाइक है ये। एंड आप कुशनिंग देख सकते हैं, पिलियन का भी आप देख सकते हैं कुशनिंग। ग्रैब हैंडल के साथ आपको आता है तो आपको वो नहीं लगाना पड़ेगा। एंड इसका जो सीट हाइट है गाइस वो 795 mm की सीट हाइट इसमें आपको मिल जाती है। तो जो शॉर्ट राइडर है वो आराम से इसको चला पाएंगे एंड कंफर्टेबली चला पाएंगे। सीट हाइट आप एक बार देख सकते हैं, 795 mm की सीट हाइट इसमें आपको मिल जाती है। एंड यहाँ की अगर मैं प्रोफाइल की बात करूँ तो यहाँ पे आपको फुट पैड मिल जाता है, यहाँ पर भी राइडर का फुट पैड मिल जाता है। This is the gear box and double stand भी आ जाता है इसमें एंड साइड स्टैंड भी आ जाता है। यहाँ पे गार्ड आपको मिल जाता है। उसके बाद ये है horn, this is the radiator. And यहाँ पे अगर मैं एक्सेसरीज़ की बात करूँ तो एक वाइज़र आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा, वाइज़र इसमें आपको एक लगाना पड़ेगा। एंड अगर नीचे मैं देखूँ तो फ़िलहाल के लिए मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ, इसमें आप एक वाइज़र तो आपको लगाना ही पड़ेगा। एंड यहाँ पे गाइस इसकी चाबी आप देख सकते हैं। तो अगर फ्रंट से आप देखेंगे तो यहाँ पर इसकी चाबी है एंड इसका की आप देख सकते हैं। ये है गाइस TVS Ronin की चाबी, देख सकते हैं इसमें T का ब्रांडिंग दिया हुआ है TVS का। एंड अभी इसको हम चालू करके दिखाते हैं कैसा है। और एक बार टंकी की हम बात कर लेते हैं लास्ट में। तो ये 14 लीटर की टंकी है गाइस। E20 fuel की बैजिंग यहाँ पे देख सकते हैं, E20 fuel compatible है। 14 लीटर का टैंक है गाइस।
एंड टैंक की क्वालिटी भी गाइस काफ़ी अच्छी है। एंड इसका पैटर्न आप देख सकते हैं टैंक का, एक बार मैं आपको बताने का कोशिश करूँगा। यहाँ से थोड़ा उभरा हुआ है, यहाँ से थोड़ा स्लिम है एंड यहाँ से भी देख सकते हैं आप। तो टैंक इसमें बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है पूरे TVS Ronin में। एंड यहाँ पर यहाँ की प्रोफाइल मैंने आपको दिखा दी, आप देख सकते हैं ये ग्रे कलर में है हमारे पास। एंड अभी इसके एक बार स्विचेस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइज़ ये है डिजिटल कंसोल जिसमें मिल जाता है आपको। इसमें नेविगेशन का फीचर भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मतलब आप अपना फ़ोन से ब्लूटूथ से पेयर कर लो और जहाँ पर भी आपको जाना है उसका डेस्टिनेशन आप अपने फ़ोन में डाल देना, तो यहाँ पर आपको दिखाएगा नेविगेशन, लाइक 100 मीटर बाद राइट लेना है, लेफ्ट लेना है, तो यहाँ पर आपको वो नेविगेशन बता देगा। एंड यहाँ पर अगर मैं बटन्स की बात करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपर डिपर, पासिंग लाइट यहाँ पर है, इंडिकेटर है, आई बटन है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर हॉर्न का बटन दिया हुआ है, यहाँ पर किल स्विच मिल जाता है, यहाँ पे मोड मिल जाता है, हैजर्ड लाइट, और यहाँ पे स्टार्ट, इंजन स्टार्ट का वो मिल जाता है आपको फी बटन। एंड यहाँ पर मिरर आप देख सकते हैं, मिरर थोड़ा इसमें यूनिक दिया हुआ है। ये रुको, आप मिरर देख सकते हैं, नीचे से मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। This is the mirror. And ये जो मिरर है गाइस आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। यहाँ से आप मिरर देख सकते हैं, एक बार मिरर आप पीछे से देख सकते हैं गाइस, मिरर इसमें कैसे दिए गए हैं। एंड ये आपको शायद सिल्वर में भी मिल जाएगा, दूसरे वेरिएंट में अगर बात करूँ तो ये शायद सिल्वर वेरिएंट में भी आपको मिल जाएगा। एंड ये आप पूरा मिरर देख सकते हैं, बैक प्रोफाइल मिरर की। तो आज हमारे पास वहीं के स्टाफ है धर्मराज जी, और ये हमें बताएंगे कि TVS Ronin में मतलब डिस्प्ले में क्या क्या फीचर आपको मिल जाता है। तो मैं स्टार्टिंग से आपको दिखाना चाहूँगा। तो जब आपकी TVS start होगी तो कुछ ऐसी दिखेगी, ये देखिए, यह पूरा डिजिटल कंसोल आपको इसको मिल जाता है। तो आप हमें बताइए इसमें क्या क्या नया फीचर हमें मिलता है।
इसमें नया फीचर्स पहला तो ये देखिए गियर इंडिकेशन देखने मिल जाएगा, मतलब कौन से गियर पे ये गाड़ी चल रही है, तो वो यूजुअल फीचर है, मतलब कहीं ना कहीं आपको मालूम पड़े कि हाँ हाँ राइट एग्जैक्टली।
ओके, मतलब 1 2 जितना भी आएगा तो यहाँ पे दिख जाएगा।
और न्यूट्रम का जो न्यूट्रम मीटर है वो है, इंजन लाइट है, MIL function, कहीं टेक्निकल एरर हो तो वो हो गया। रिजर्व लाइट है, क्योंकि अभी ये जो गाड़ी आ रही है फ्यूल इंजेक्टर आ रही है, तो इसमें हमें रिजर्व लग गया वो कैसे मालूम पड़ेगा, तो ये इंडिकेट करता है कि गाड़ी को रिजर्व लग गया है। अब वो फ्यूल है बट एक लेवल है, रिजर्व का लेवल है, रिजर्व वो रिजर्व है, ABS working है या नहीं है, फिर टर्न बाय टर्न इंडिकेशन करता है, राइट टर्न यहीं भी बता देगा आपको।
अच्छा, मतलब फ्यूल नहीं है गाड़ी में, लेवल है, रिजर्व। अच्छा, तो यहीं पे बता देगा।
फिर अगर आपका ये अपर डिपर पासिंग स्विच है, इसमें ये पास स्विच करता है, वो स्पीडो किलोमीटर मिल जाएगा, टाइम देखने मिल जाएगा, टैकोमीटर है।
ओके,
अब ये फंक्शन है ना फुल्ली यूजेबल है फॉर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। जब हम ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे वो शो करता है कि आप नेविगेशन शो कर देता है पहला।
अच्छा, मतलब ये वाला।
अगर आपने नेविगेशन डाला तो वहाँ पे दिखाएगा कितने टर्न मीटर, कितने मीटर बाद राइट लेना है।
मतलब कितने बार राइट लेना है। अच्छा,
एग्जैक्टली। कॉल आता है तो कॉल नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि यहाँ से कॉल रिजेक्ट कर सकते हैं, ये उसका बटन है, इन्फॉर्मेशन बटन है, यहाँ से हम इसको कॉल को रिजेक्ट कर सकते हैं, पिकअप कर सकते हैं।
तो यहीं से मतलब हम रिजेक्ट कर सकते हैं कॉल। और ये अच्छा आई बटन से। अच्छा
अगर हमने ब्लूटूथ हैंडसेट को पेयर किया है तो यहाँ से पिकअप करके हम उस पर्सन से बात कर सकते हैं।
उठ, हाँ पहना है तो हेडसेट पहना है।
फ्यूल इंडिकेशन मिल जाता है, अब इसमें ये देखिए, यहाँ दो बटन दिए हुए हैं, इस कंसोल को यूज़ करने के लिए दो बटन दिए हुए हैं।
यहाँ आप देख सकते हैं आप। हाँ
यहाँ से ये देखिए चेंजेस कर रहे हैं और यहाँ से उसको सेट करना है, मतलब mode and set.
okay Set.
तो मोड बटन से हम यहाँ पे पहला ऑडो किलोमीटर है, 0 टू एंड कितना किलोमीटर गाड़ी चली। उसके बाद देखने मिल जाएगा trip A. Trip A measure करता है कि यहाँ से आप कितना डिस्टेंस तक गए, वो सेम लाइक ट्रिप बी है, दो ट्रिप मिल जाएगा, दो ट्रिप सेट कर सकते हैं।
दो ट्रिप सेट कर सकते हैं इसमें।
डिस्टेंस टू एम्प्टी देखने मिल जाएगा। अगर रिजर्व के ऊपर वो पेट्रोल टैंक है, पेट्रोल है उसमें, तो ये बता देगा कि और कितने किलोमीटर गाड़ी चलेगी, डिस्टेंस टू एम्प्टी.
अच्छा,
ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है। कनेक्टिविटी के दो फायदे थे, एक नेविगेशन और एक था हाँ कॉल डिस्प्ले होगा वो।
और एक मतलब रिजेक्ट कर सकते हैं कॉल वॉल। हाँ
अर्बन मोड और दो मोड है
मतलब ये दो रोड वाले मोड है, मतलब एक अर्बन मोड रहेगा।
और एक रेन मोड रहेगा, रेनी सीजन में भी चला सकते हो।
अच्छा, मतलब रेनी सीजन में चला रहे।
इसमें ये मोड के बेनिफिट है कि आपका ABS है ना, वर्किंग चेंज होता है।
अच्छा
जैसे अर्बन मोड में चला रहे हैं तो ABS की वर्किंग होगी वो 7 to 10 time होगी, जिसमें आप एक ब्रेक को प्रेस करते हैं तो वो 7 to 10 time anti lock करता है और उसका लिमिट है 7 to 10 time करता है।
मतलब अच्छा अच्छा
अगर रेनी सीजन में कर देते हो तो उसमें क्या होता है, स्किड होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं।
हाँ।
तो उस केस में क्या होगा, उसमें ABS working ज़्यादा हो जाएगा, 15 to 20 बार हो जाएगा।
ओ
तो उसके वो बेनिफिट है वो मोड चेंज करने के।
एंड ABS switch कर सकते हैं ऑन ऑफ मतलब।
ऑन ऑफ के लिए वो केबल आपको निकालना पड़ेगा।
अच्छा,
हाँ, ये थे कंसोल।
तो ये कंसोल तो अभी हमें एक बार हेडलाइट आप चालू करके दिखा देना कि फ्रंट हेडलाइट एक बार स्टार्ट होती है कैसे। तो गाइस ये DRL आप देख सकते हैं। तो ये अपर बीम है गाइस, ये इसका रोशनी गाइस काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं। एंड ये पूरा जब आपका हेडलाइट स्टार्ट होता है तो ये पूरा हेडलाइट का ऐसा है। एक बार आप इंडिकेटर हमें दिखा देंगे दर्शकों को। तो गाइस ये है इंडिकेटर गाइस, पूरी LED में आ जाती है, LED में आ जाती है गाइस। एंड यहाँ कर भी एक बार दिखा देना। तो this is the indicator and ये पूरा फ्रंट प्रोफाइल आप देख सकते हैं TVS Ronin का। एंड एक बार एग्जॉस्ट सुना सकते हैं मतलब। तो गाइस अभी एग्जॉस्ट हम आपको सुनाएंगे। ये था एग्जॉस्ट गाइस TVS Ronin का। और ये एक बार टेल लाइट आप देखना गाइस, टेल लाइट इसकी कितनी खूबसूरत है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा गाइस इसका टेल लाइट। एंड मतलब इस सेगमेंट में गाइस आपको कोई ऐसा टेल लाइट देने वाला है नहीं जो TVS Ronin आपको देता है।
इसमें एक चीज़ और है, अपने को एडजस्टेबल लीवर मिल जाता है। इससे क्या हो जाता है, हम इसकी स्ट्रेंथ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक लेवल, 3 लेवल दिया हुआ है, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3।
अच्छा
तो इसकी स्ट्रेंथ कम ज़्यादा करने के लिए वो एडजस्टेबल लीवर मिल जाता है। और एक पॉइंट छूट गया था, स्लीपर क्लच। तो स्लीपर क्लच दिया हुआ है इस गाड़ी में, इंजन के साथ आता है स्लीपर क्लच। जब हम विदाउट क्लच पकड़े, विदाउट क्लच को अटैच किए, गियर को डाउन कर सकते हैं, तो उसमें उस केस में गाड़ी को झटका नहीं महसूस होगा, क्योंकि उसके अंदर एक हाफ क्लच है, वो उसको एब्जॉर्ब करता है।
स्लीपर क्लच मतलब मिल जाता है,
तो स्लीपर क्लच ऐसे काम करता है कि हम कभी बहुत ट्रैफिक में होते हैं तो क्लच पकड़ना, विदाउट क्लच पकड़े ही उस गियर को स्लिप कर सकते हैं, डाउन कर सकते हैं, झटका नहीं आएगा।
गियर को डाल देते हैं तो इसमें झटका नहीं आएगा, मतलब स्लीपर क्लच के साथ आती है।
और एक पॉइंट है इसमें, जो इग्निशन है वो हमको सिर्फ सिंगल टच इग्निशन स्टार्ट हो जाता है। सिर्फ ओनली एक सिंगल टच करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, स्मूथली साइलेंट स्टार्ट है।
मतलब एकदम आराम से स्टार्ट हो जाएगा स्मूथली।
तो आप देख सकते हैं गाइस ये पूरी बाइक है। एंड इसमें कलर कौन से कौन से अवेलेबल है?
ऑरेंज कलर है एंड ग्रे कलर है। इस टॉप मॉडल में दो कलर आते हैं, जिसमें एक ग्रे कलर है ऑप्शन और एक ऑरेंज कलर है।
ऑरेंज एंड ग्रे। अच्छा
इसमें टोटल 3 वेरिएंट है, एक आता है बेस, दूसरा आता है बेस प्लस और तीसरा आता है Ronin का टॉप मॉडल।
अच्छा, एंड मतलब जिस this is जो हमारे पास अभी है ये डुअल चैनल ABS वाला है, ये टॉप मॉडल है गाइस हमारे पास।
हाँ, ये टॉप मॉडल है।
TVS Ronin है, इसका आप एक्स शोरूम यहाँ पे कितना हो जाएगा?
1,68,850 रुपीज़।
और यहाँ पर मतलब वेटिंग पीरियड कुछ नहीं है, मतलब आपको
वेटिंग नहीं, अवेलेबल गाड़ी है, रेडी डिलीवरी मिल जाएगा।
तो कोई भी बुक करता है तो उसको मतलब जल्दी आ जाएगा भाई।
हाँ, जो भी RTO का टाइम लगेगा उसमें एक्सपेक्टेड 3 to 4 days में आपको गाड़ी हैंड ओवर हो जाएगी विद नंबर।
ओके, तो थोड़ा एक बार शोरूम के बारे में आप कुछ बता दीजिए।
हमारा शोरूम है auto race TVS Malad link road पे, नियर क्लाउड 9 हॉस्पिटल है और नियर इनऑर्बिट मॉल भी है।
तो ये था TVS Ronin का walk through 2023 version. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा रहे। वीडियो अच्छा लगे रहेगा गाइस तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना गाइस। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.